Benchers the one stop solution. जल्दी जल्दी कमेंट करें कौन कौन लोग ऑनलाइन आ चुके हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है मैं एनसीईआरटी आप लोगों को क्लास सिक्स की करा रहा हूं। फटाफट फटाफट कमेंट करें जो लोग ऑनलाइन आ चुके हैं, जल्दी जल्दी उनके कमेंट आते रहने चाहिए गाइज। एनसीईआरटी बहुत ही अलग तरीके से आप लोगों को कराई जा रही है, तो फटाफट फटाफट आपके कमेंट यहाँ दिखने चाहिए आप लोगों को। जय हिंद हर्षिता जी, मीनाक्षी जी, सौविक जी, धनंजय जी, जय हिंद टू ऑल ऑफ यू। फटाफट फटाफट कमेंट करें कौन कौन लोग आ चुके हैं। आज जो है एनसीईआरटी जो है इस चैप्टर को पूरा का पूरा करते हैं। लगातार मैं आप लोगों को करा रहा हूं, छः चैप्टर हो चुके हैं, सातवां चैप्टर ये आप लोगों का शुरू है। जल्दी जल्दी सेशन को लाइक और शेयर भी जरूर कर दें, फटाफट फटाफट लाइक और शेयर करें। जय हिंद निधि जी। तो फटाफट फटाफट लाइक और शेयर सेशन को करते रहिए गाइज, ताकि आप लोगों से बहुत सारे लोग इसका फ़ायदा उठा सके। ठीक, तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। जैसा मैं बताता हूं कि ये चैप्टर का नाम आप लोगों को पता होना चाहिए। ऑनलाइन बेंचर पर तमाम सारे चीज़ों के कोर्सेज चल रहे हैं गाइज, आप अपने अनुसार उन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर अभी आप नए हैं और आप में से किसी ने हमारे जो है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और ऑनलाइन बेंचर का ऐप ज़रूर जो है डाउनलोड कर लें। जी हाँ बिल्कुल सचिन जी, सब कुछ चूँकि पढ़ाया गया था आप लोगों को तो होपफुली अच्छा गया होगा। ठीक, तो होपफुली अच्छा गया होगा आप लोगों का। आज जो चैप्टर करने वाले हैं न्यू क्वेश्चंस एंड आइडियाज़, जो नए प्रश्न उठे तमाम सारे वैदिक नॉलेज में जितनी भी अपभ्रंशित चीज़ें आ गई थी उसमें आगे चल करके जो तमाम सारे चेंजेस आए वैदिक एरा में, उनको लेकर के तमाम सारे रिचुअल्स के ऊपर क्वेश्चन मार्क उठने लगे और इन सब चीज़ों को लेकर के ढेर सारे यहाँ पर ट्रेडिशन उभर करके आते हैं। इन्हीं ट्रेडिशन के बारे में आपको पढ़ना है, यहाँ पर कुछ टर्म आपको जानने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ टर्म आपको जानने हैं। गुड मॉर्निंग दीपा जी, सोनिया जी, सचिन जी। ठीक, यहाँ पर अगर हम देखें पहला टर्म जो आपको ध्यान में रखना है वो है तन्हा। ठीक, तन्हा मतलब होता है कि thirst or desire for more things. यहां पर तन्हा मतलब अकेला नहीं, ठीक है। तन्हा, तन्हा मतलब होता है कि कोई भी चीज को लेकर के अगर हम देखें तो किसी भी चीज की डिजायर या इच्छा अन्य अधिक से अधिक प्राप्त कर लेने की जो किसी के मन में इच्छा होती है उसे हम कहते हैं तान्हा।
तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा, ठीक। जय हिंद पूरन केसर जी, जय हिंद टू ऑल ऑफ यू। तो ध्यान दीजिएगा ताना। इसके अलावा प्राकृत, प्राकृत एक प्राचीन भाषा है, it was an ancient language. Prakrit एक प्राचीन भाषा है, तो इस पॉइंट को दिमाग में रखे रहिएगा। एक टर्म और आएगा उपनिषद। उप मतलब होता है समीप और निषद मतलब होता है सुन करके। उपनिषद वाज कंपोज्ड बाय ब्राह्मण। उपनिषदों की रचना ब्राह्मण ने की थी, यानी उपनिषदों की रचना किस समूह वर्ग ने की थी? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र में से किसने की थी? तो उपनिषदों की रचना ब्राह्मण ने की थी। और these were written after the Rigveda, इनकी रचना ऋग्वेद के पश्चात हुई थी। यहां पर ध्यान दीजिएगा, उप मतलब होता है समीप, नियर टू, और निषद मतलब होता है हियर टू, यानी नियर टू, हियर टू, नजदीक बैठ करके सुन करके। तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा कि आप लोगों से ये जो है टर्म अक्सर जो है पूछ लिए जाते हैं, बहुत ही इजी टर्म है। इसके अलावा आत्मन, यह शब्द भी आएगा आपको इस चैप्टर में। It means individual soul which remains permanent even after death. इसका अर्थ होता है एकमात्र ऐसी आत्मा स्वमेव में जो मरने के बाद भी अपने अस्तित्व को बनाए रखती है, यानी लगातार उसका अस्तित्व बना होता है, तो उसको जो है हम कहते हैं यहां पर आत्मा। ठीक है, तो आत्मन का मतलब हो गया यहां पर कि जैसे हम किसी को बोलते हैं ना आत्मा, तो आत्मा उसकी कहने का मतलब है इटर्नल जो रहती है, कंटिन्यू रहती है आफ्टर द डेथ भी, तो वो आत्मा है। यहां पर आते हैं जैन। जैन का मतलब होता है the word Jain comes from the term Jin which means conqueror. Jain शब्द जिन शब्द से मिलकर के बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है विजेता, conqueror. The follower of Mahavir is called Jain. Mahavir Swami के अनुयायियों को जैन कहा जाता है। जिन मतलब होता है जितेंद्रिय, यानी अपने इंद्रियों को अपने वश में करने वाले। तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा कि कंक्वायरर यानी विजेता, जो अपनी इंद्रियों को जीत करके अपने वश में कर ले, उसको हम कहते हैं कंक्वायरर। अगला है वर्ड संघ आएगा इस चैप्टर में। संघ मतलब होता है एसोसिएशन। संघ यानी एसोसिएशन, यानी एक संगठन। संघ का मतलब हो गया एक ऐसा संगठन जो लोगों के द्वारा बनता है। Both Buddha and Mahavira favoured to join Sangha for getting true knowledge.
भगवान बुद्ध और भगवान महावीर दोनों वास्तविक ज्ञान के लिए संघ को से जुड़ने को प्राथमिकता देते हैं। और ये क्वेश्चन जो है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में आया हुआ है, आपके स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन और UPSC दोनों ने पूछा हुआ है। ठीक है, तो यहां पर ध्यान में रखे रहिएगा कि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में भी आया हुआ है और UPSC में भी आया हुआ है ये क्वेश्चन। दिमाग में रखे रहिएगा कि दोनों बुद्ध और महावीर, जनरली जो है क्या होता है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन कैसे था वो समझिए। बुद्धा, पहला स्टेटमेंट था Buddha favoured to join Sangha for getting true knowledge. Second statement दिया हुआ था Mahavira favoured to join Sangha for getting true knowledge. ये दो स्टेटमेंट इसमें बना दिया गया था और ये क्वेश्चन ऐसे पूछा गया था। ठीक है, तो दोनों स्टेटमेंट क्या हैं, ट्रू होंगे, इस तरीके से प्रश्न आया हुआ है। यहां पर एक और टर्म है भिक्षु, यह भी आएगा इस चैप्टर में। भिक्षु शब्द, भिक्षु यानी beggar, beggar is known as bhikkhu in Prakrit. Prakrit भाषा में बेगर यानी भिखारी को हम क्या कहते हैं, ठीक, भिक्षु कहते हैं। तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा, क्लियर। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। Those who joined the Sangha went cities and villages for begging the food. ऐसे लोग जो संघ को, संघ के सदस्य बनते थे या संघ का हिस्सा बनते थे, उन्हें गांव और शहरों में भोजन प्राप्त करने के लिए, भोजन की भिक्षा प्राप्त करने के लिए भेजा जाता था। ध्यान दीजिएगा, दोनों जगहों पर, सिटीज एंड विलेजेस बोथ। तो किसके लिए भेजा जाता था? फॉर बेगिंग द फूड। यहां पर ध्यान दीजिएगा कि ये नहीं है कि यहां पर फूड के अलावे फूड और भी बहुत सारी चीजें यहां पर लिख करके आ जाती हैं, बट ऐसा नहीं है। संघ के जो सदस्य हैं, ठीक, क्लियर है, समझ में आया? तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा, क्लियर है कि नहीं? तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। भिक्षु जो है, है क्या, ये प्राकृत में बेगर शब्द को, भिक्षु शब्द को कहा गया है, क्लियर। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। Now come to the next point, vihara शब्द आएगा। विहार शब्द को तो कई बार कई एग्जामिनेशन में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, ये कई एग्जामिनेशन में आया हुआ है। Permanent shelter of bhikkhu called vihara, बौद्ध भिक्षुओं के रहने का निवास स्थान जहां पर वो स्थायी रूप से, ध्यान दीजिएगा, इट इज परमानेंट शेल्टर, अस्थायी निवास स्थान है बौद्ध भिक्षुओं के रहने का या भिक्षुओं के रहने का जो परमानेंट शेल्टर है उसको हम क्या कहते हैं, विहार कहते हैं। मॉनेस्ट्री, Permanent shelter for monk and nuns of Jainism and Buddhism. यहां पर ध्यान दीजिएगा कि जो भिक्षु लोग हैं उनके निवास स्थान को विहार कहा जाता है और मोनेस्ट्री जो तमाम सारे वहां पर संत हैं जैन धर्म के और बौद्ध धर्म के, इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। एनसीईआरटी का पीडीएफ क्या प्रोवाइड करना है? क्लास सिक्स की एनसीईआरटी है, क्लास सिक्स की एनसीईआरटी है, उसको बस मैंने अपने शब्दों में लिख दिया है, अलग तरीके से लिख करके आपको बता रहे हैं, बस इतना ही। मोनेस्ट्री यानी परमानेंट शेल्टर किसका है? मॉन्क एंड नन्स का। जबकि अगर हम बात करें बिहार, तो बिहार क्या है? भिक्षु लोगों का ये परमानेंट शेल्टर है। तो दोनों में अंतर समझिएगा। इसके अलावा आश्रम शब्द आएगा। Ashram is a way of living which was described in the Vedas. आश्रम क्या है? जीवन जीने का तरीका है। आज की तरह मठ मत समझ लीजिएगा। जैसा आश्रम सीरीज आई हुई है तो आश्रम सीरीज के आधार पर मत समझ लीजिएगा कि वह जो है <clears throat> किसी बाबा के रहने का स्थान, ऐसा नहीं है। आश्रम का मतलब है वे ऑफ लिविंग। ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा, अक्सर आप लोग यहां पर कंफ्यूज करते हैं। Which was described in Vedas, जिसकी व्याख्या वेदों में की गई है। Four ashram stages have been described, चार आश्रम हैं और उनके नाम क्या है? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ एंड संन्यास। तो ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, ये जो है चार आश्रम हैं। हर एक का एज टाइम पीरियड डिफाइन रहता है 25 ईयर ईच। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। क्लियर है? क्लियर है कि नहीं? तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। नाउ आते हैं टाइम पीरियड जो आपको ध्यान में रखना है। यहां पर इस चैप्टर में कुछ टाइम पीरियड आपको ध्यान में रखने हैं। अबाउट 2500 ईयर एगो, लगभग 2500 साल पहले, यानी 500 बीसी। आज से 2500 साल पहले का मतलब क्या हो गया? 500 बीसी, 500 ईसा पूर्व में। उपनिषदिक thinker, the Jain teacher Mahavir and the Buddha. इस समय कौन हुए हैं? उपनिषदों के जो थिंकर रहे हैं, तमाम सारे उपनिषदों के लिखने वाले जो रहे हैं वो रहे हैं। इसके अलावा जैन महावीर रहे हैं और साथ ही महात्मा बुद्ध। तो ये महात्मा बुद्ध, महावीर, जैन और उपनिषदों का काल है लगभग 2500 ईसा पूर्व का। तो ये ध्यान में रखे रहे, सॉरी 2500, आज से 2500 साल पहले, यानी 500 बीसी। इसको अगर हम देखें तो अप्रोक्स 500 बीसी का टाइम पीरियड है लगभग 2500 साल पहले आज से। और आज से 1500 साल पहले तक की अगर हम बात करें तो writing down of Jain text, यानी जैन ग्रंथ कब लिखे गए हैं, तो 500 सीई में लिखे गए हैं। 500 सीई यानी 500 ईस्वी में लिखे गए हैं जैन ग्रंथ। करंट एरा, सीई यानी करंट एरा। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। बीसी यानी बिफोर कॉमन एरा या बिफोर करंट एरा, तो ये दिमाग में रखे रहिएगा। पॉइंट जो है इन टाइम पीरियड को आपसे पूछने के चांसेस है। जैसे इसको पूछा गया है कि जैन ग्रंथ कब लिखे गए, अंतिम रूप से कब लिखे गए हैं, तो 500 सीई में लिखे गए हैं, अप्रॉक्स 500 सीई के लगभग। 512 में जब वल्लभी में द्वितीय जैन संगीति हुई है, सेकंड जैन काउंसिल हुई है, तब जो है लिखा गया है यहाँ पर जैन लिटरेचर को। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। आते हैं इस पूरे के पूरे चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। न्यू क्वेश्चन एंड आइडियाज जो चैप्टर है, इस चैप्टर को पूरा डिटेल में पढ़ना शुरू करते हैं। जो लिखा हुआ है सिक्स क्लास के एनसीईआरटी में, उसी चीजों को पढ़ेंगे, उससे ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। Siddhartha, also known as Gautam, was the founder of Buddhism. Siddharth, जिन्हें गौतम कहा जाता था, बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। Later he was called as Gautam Buddha. आगे चल करके इन्हें गौतम बुद्ध कहा जाने लगा। He was born about 2500 year ago. इनका जन्म 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। He belongs to a small gana known as Shakya Gana and he was a Kshatriya. वह एक छोटे से गण समूह से बिलोंग करते थे, से संबंधित थे, जिसे शाक्य कुल कहा जाता है, शाक्य गण कहा जाता है। तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा कि शाक्य कुल कहा जाता है और वह क्या थे, जन्मना क्षत्रिय थे। वह क्या थे, क्षत्रिय थे। थैंक यू नीरज जी। ठीक है, तो ये ध्यान में रखे रहिएगा। आपके एग्जाम को लेकर के हम लोग काफी सीरियस रहते हैं, सो इस तरीके की चीजें हर एग्जाम के पहले कुछ ना कुछ आप लोगों को मिलता रहेगा। बस लगातार आप लोग जुड़े रहिए। जैसे जो UPSC की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये एनसीईआरटी की सीरीज में चला रहा हूँ। एनसीईआरटी की सीरीज में जो तमाम सारी सीरीज चल रही हैं online benchers पर, साइंस की और इसकी, तो इससे क्या होगा, आपको एनसीईआरटी पढ़ना आ जाएगा। बहुत सारे लोगों को तो एनसीईआरटी पढ़ते ही नहीं है, तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा कि बहुत सारे लोग एनसीईआरटी नहीं पढ़ते, तो एनसीईआरटी को पढ़ना बेहद जरूरी है।
ठीक है। और एनसीईआरटी पढ़ने का तरीका तो बहुत ही कम लोगों को मालूम है, पता चलता उठाते एक दिन में पूरी एनसीईआरटी खत्म करके चले आते। ऐसा बिल्कुल नहीं। मैं अभी छह क्लासेस ले चुका हूं, सिर्फ छह चैप्टर पढ़ाया हूं, सातवां चैप्टर आज की क्लास में, ठीक है। और अभी सेकंड पॉइंट पढ़ा रहा हूं, अभी तो मैंने केवल और केवल इंट्रो दिया है, सेकंड पॉइंट पढ़ा रहा हूं। और तकरीबन मैं आप लोगों को पंद्रह मिनट से मैं पढ़ा रहा हूं, पंद्रह मिनट में केवल और केवल एक पॉइंट, ठीक है। जय हिंद रिद्धि जी, सचिन ji, good. In this period life was changing and king in the Mahajanapadas were growing more powerful. इस दौरान, इस समय काल में, इन दिस पीरियड यानी इन समय काल में, लाइफ वाज चेंजिंग, जीवन परिवर्तित हो रहा था, and king in the Mahajanapadas, और जो महाजनपदों के राजा थे वह बहुत ज्यादा शक्तिशाली बनते चले जा रहे थे। They also wanted to try and find out the true meaning of life. ये प्रयास भी कर रहे थे कि जीवन के वास्तविक लक्ष्य को पाया जा सके, ट्रू मीनिंग ऑफ लाइफ, कि जीवन का जो है वास्तविक सत्य क्या है, इसका वास्तविक अर्थ क्या है, इसको भी जानने का प्रयास कर रहे थे लगातार। He left the comfort of home in search of knowledge. इन्होंने घर की सुख सुविधाओं का त्याग ज्ञान की खोज के लिए कर दिया। यानी जितने भी महान लोग हुए सब लोग घर छोड़ करके निकले। तो एक खास बात समझ लीजिए, इससे क्या समझ में आ रहा है? इससे एक बात समझ में आ रही है कि जो विद्यार्थी के लक्षण बताए गए हैं ना, काकचेष्टा बको ध्यानम श्वान निद्रा तथैव च स्वल्पहारी गृह त्यागी, यानी घर को छोड़ना पड़ेगा। घर पर रह करके आप कंफर्ट जोन में कभी बहुत अच्छी पढ़ाई नहीं कर सकते। घर को छोड़ने का मतलब यह नहीं होता है कि घर को छोड़ के बाहर निकल जाए। घर को छोड़ने का मतलब होता है कि घर के मोह को छोड़ करके एक कमरे में बैठ करके भी आप पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। बाहर आकर के पता चलता है कि ज्ञान की जगह जो है कुछ और ही अर्जित करना शुरू कर दिया। वैसे भी फरवरी का महीना चल रहा है, लोग जो है तमाम सारे कर्म करते रहते हैं, बट उनसे अलग हट करके ये लोग नॉलेज की खोज के लिए आगे बढ़े। He wandered for several year, ये कई वर्षों तक इधर उधर भटकते रहे। Finally he decided to find his home in path to realization and meditated long under the peepal tree at Bodh Gaya. ये जो है लगातार घूमते रहे और अंततः इन्होंने यह किया कि ये जो है मेडिटेशन करेंगे, ये अपने आप को मेडिटेशन में लगा देते हैं। कहाँ? बोध गया में एक पीपल वृक्ष के नीचे, ठीक। वेयर ही अटेंड इनलाइटनमेंट, जहां इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई, यानी वास्तविक ज्ञान या प्रबोधन। इनलाइटनमेंट का मतलब होता है प्रबोधन या पुनर्जागरण। तो ये फिर से जागृत हो गए। कहा जाता है कि आत्मा इनकी जागृत अवस्था में थी, बस उसको ज्ञान प्राप्त करना था और वह बुद्ध ने किया जब वो पीपल वृक्ष के नीचे बोध गया बिहार में बैठे तब, ठीक। आफ्टर अटेनिंग द इनलाइटनमेंट, ज्ञान प्राप्ति के पश्चात ही वाज नोन एज बुद्ध, इन्हें बुद्ध कहा जाने लगा। यानी बोध यानी बुद्धि, बोध का मतलब होता है ज्ञान, बुद्धि। तो बोध यानी ज्ञान की प्राप्ति हो गई, इसीलिए इनको बुद्ध कहा जाने लगा। After that he went to Sarnath near Varanasi. इसके बाद ये सारनाथ वाराणसी के निकट गए, where he taught for the first time, जहां इन्होंने पहली बार लोगों को शिक्षाएं दिया। ठीक, समझ में आया? Clear? He spent his life travelling on foot. इन्होंने अपना पूरा का पूरा जीवन पैदल चल करके गुजारा। Going from one place to going from place to place, teaching people till the passed away at Kushinara. ये एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते रहे, लोगों को शिक्षा देते रहे, तब तक जब तक कि कुशीनारा में यह महापरिनिर्वाण को प्राप्त नहीं हो गए। यानी कहां पर इनका महापरिनिर्वाण हुआ है? कुशीनारा में। ज्ञान की प्राप्ति कहां हुई है? बोध गया में। कौन से वृक्ष के नीचे? पीपल के वृक्ष के नीचे। तो ये पॉइंट जो है आपको कहां से मिलता है? क्लास सिक्स की एनसीईआरटी से। तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। क्लियर है? जी हाँ, आता है एफएम पर, ठीक है, एफएम पर आप सुनते होंगे कि दिल्ली के सख्त, तो दिमाग में रखे रहिए, सख्त मिजाज ही ठीक नहीं है, मिजाज नरम होने चाहिए और आपके आचरण सख्त होने चाहिए। आचरण पर सख्ती रखिए, मिजाज में नरमी रखिए। आ जाइए यहां पर। Buddha taught in the language of the ordinary people that was in Prakrit. भगवान बुद्ध ने आम लोगों की भाषा में उपदेश दिए। ठीक, समझ में आया? तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिए। So that everybody could understand his message, जिससे हर कोई उनके संदेश को समझ लिया। समझ में आया? जब वो लोकल लैंग्वेज में उन्होंने उपदेश दिया तो अच्छा ये बताइए सिंपल सी चीज कि अगर आपके पिता वह भारतीय हैं और अगर आपकी माँ ट्रैवल करने के लिए गई जो है अमेरिका और वहाँ आपका जन्म हुआ तो आप भारतीय होंगे, आपके माता-पिता भारतीय हैं और आप ट्रैवल करने के लिए अमेरिका गए और वहाँ जन्म हुआ, तो अब आप ये बताइए कि आप अमेरिकी हैं कि भारतीय हैं? बस इतने से ही आपका नीरज जी आंसर मिल जाएगा। समझ में आया? जो प्रश्न आपने किया है उससे आपका उत्तर मिल जाएगा कि वह नेपाली थे या भारतीय थे। ठीक है, तो आपको यहीं से उत्तर मिल जाएगा। द बुद्धा टीचिंग इंक्लूडेड, भगवान बुद्ध की शिक्षाओं में शामिल था। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं? तो बहुत सिंपल सा चीज है, उसमें कुछ सोचने का है ही नहीं कि शाक्य कुल वह भारतीय क्षेत्रों में शासन करता था, तो जाहिर सी बात है कि उनके साम्राज्य क्षेत्र में जो एरिया था वह कहां पर था। तो इसको जो है ध्यान में रखे रहेंगे आपको। समझिए, इन्होंने जो शिक्षाएं दी, life is full of suffering and unhappiness, यह पूरा का पूरा जीवन दुखों और साथ ही कष्टों से भरा हुआ है। समझ में? The cause of our craving and desire, इसका कारण हमारी इच्छाएं और साथ ही जिजीविषा है, which often can not be fulfilled, जो कभी भी पूर्णतया संतुष्ट नहीं होती। इच्छाएं अनंत हैं, एक पूरी होती है दूसरी सामने आ जाती है। तो ये जो डिजायर और क्राविंग है ये सभी कभी फुलफिल नहीं होती है, इसलिए ये तमाम सारी सफरिंग और अनहैप्पीनेस है। Sometime even if we get what we want, या कुछ समय तो जो हमें चाहिए अगर वह मिल जाए, we are not satisfied and want even more or other things, तब भी हम संतुष्ट नहीं होते हैं और अत्यधिक चीजें चाहने लगते हैं। तो ये जो है मनुष्य की जो इच्छा है ना, प्रबलता के रूप में आती है। द बुद्धा डिस्क्राइब्ड this as the thirst or tanha. ठीक, भगवान बुद्ध ने इसे एक प्यास के रूप में, यानी लगातार तास या प्यास के रूप में कहा, जिसे तान्हा कहा गया। तो ये तान्हा वर्ड यहां से लिया गया, तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। क्लियर है? <laughs> समझ में? He taught that this constant craving could be removed by following moderation in everything. उन्होंने कहा कि ये पूरे के पूरे जो हमारी इच्छाएं हैं, तमाम सारी जो लगातार बढ़ती हुई इच्छाएं हैं, इनको हम दूर कर सकते हैं जब हम जो है मॉडरेशन करेंगे हर एक चीज में, एवरीथिंग में जब मॉडरेशन करेंगे। He taught people to be kind and respect the lives of others including animals. इन्होंने लोगों को यह शिक्षा दिया कि सदैव दयालु रहो, दूसरों का आदर करो, उनके जीवन का सम्मान करो, यहां तक कि जानवरों के जीवन का भी सम्मान करना चाहिए। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा। The result of our actions called karma. हमारे कार्यों का जो पुरस्कार मिलता है उसे हम कर्म कहते हैं। Whether good or bad affect us both in this life and the next. हम यदि अच्छे कर्म करें या बुरे कर्म करें, वह न सिर्फ इस जीवन को, इस जन्म को, बल्कि हमारे अगले जन्म तक को प्रभावित करता है। जी हाँ, बिल्कुल ज्योग्राफी की क्लास में उसको बताएंगे। और मैंने वहाँ पर ग्लेशियर को बताया भी था कि कैसे जो है वहाँ पर मोरेन्स जो है आते हैं, हिमोढ़ आते हैं। और एक खास बात जान लीजिए, अगर वाटर की स्पीड टू टाइम्स हो जाए, वाटर की स्पीड जो है अगर कहीं पर भी टू टाइम्स हो जाए, दो गुनी हो जाए, तो उसकी स्लैक कैरी करने की पावर, मलबा ढोने की क्षमता 64 टाइम्स हो जाती है, चौंसठ गुनी हो जाती है। तो यही कारण है कि अगर नदी जो है अपनी स्पीड को डबल भी कर लेती है तो मलबा चौंसठ गुना बढ़ जाता है और बहुत तबाही मचाता है। तो ये इस कारण से तबाही मची थी। आते हैं the rules made for the Buddhist Sangha were written down in a book called Vinaya Pitaka.
बौद्ध संघों के लिए जो नियम लिखे गए हैं वह विनय पिटक नामक पुस्तक में संकलित हैं। There were separate branches for men and women. यहां पर ध्यान दीजिएगा कि पुरुषों और महिलाओं के लिए अलग-अलग शाखाएं थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये क्वेश्चन जो है आपके CDS में, CAPF में, इसके अलावा स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशंस में, तमाम सारे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में ये लाइन आ चुका है कि कहां पर जो है बुद्धिस्ट संघ के नियम लिखे गए हैं। तो बुद्धिस्ट संघ के नियम कहां लिखे गए हैं? विनय पिटक में। और मेन एंड वुमेन यानी पुरुष और स्त्री दोनों के लिए संघ के नियम क्या हैं? अलग-अलग। All men could join the sangha, सभी पुरुष संघ के सदस्य हो सकते थे। ठीक, समझ में? ये पूरा एनसीईआरटी का नोट्स ही है, इतना जो है डिटेल में आपको एनसीईआरटी का नोट्स करा रहे हैं कि आपको फिर जरूरत नहीं पड़ेगा। All man could join the sangha, सभी पुरुष संघ के सदस्य हो सकते थे। However children, slaves, employees of king, debtors and women needed permission for of their parents. जबकि बच्चे, दास, राजा के कर्मचारी, इसके अलावा जो लोग ऋण लिए हुए हैं, डेब्टर्स यानी जो ऋण लिए हुए हैं, और स्त्रियां, इन्हें अपने संरक्षकों का परमिशन लेना जरूरी था, उनकी मंजूरी लेनी जरूरी थी। तो अपने संरक्षकों की मंजूरी लेनी होती थी किसको किसको? बच्चों को, दासों को, राजा के कर्मचारियों को, जिन लोगों ने ऋण लिया हुआ था उन्हें, महिलाओं को, इन सबको अपने संरक्षकों की मंजूरी लेनी होती थी, पेरेंट्स की, मास्टर की, किंग्स की, क्रेडिटर्स की और एंड फ्रॉम हस्बैंड रेस्पेक्टिव। तो इन सबसे जो है पेरेंट्स के से, मास्टर्स से, किंग से, ठीक है, क्रेडिटर से या हस्बैंड से, इन सबसे जो है अनुमति लिए बगैर कोई सदस्य नहीं हो सकता था। तो ये ध्यान में रखे रहिएगा। समझ में आया कि नहीं?
रिद्धि जी, प्रश्न आपका समझ में नहीं आया, दोबारा से प्रश्न को फिर से पूछिए। जो पुराने लोग ऋण लिए थे वो बीमार तो पड़ ही सकते, बीमारी तो किसी को भी हो सकती है ना, ठीक है। Men and women went to cities and villages to beg for food during fixed hour. स्त्री और पुरुष शहर और गांव में एक निश्चित समय में जाते थे, ड्यूरिंग फिक्स्ड आवर, यानी उनके शहर और गांव में भोजन के लिए भिक्षा मांगने का समय नियत था, ठीक। Due to this they were known as bhikkhus and bhikkhunis, beggar, और इसी कारण से इन्हें भिक्षु या भिक्षुनी कहा जाता था। जो पुरुष होते थे उनको भिक्षु कहा जाता था और जो महिलाएं होती थी उन्हें भिक्षुनी कहा जाता था। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। Around the time that the Buddha was preaching and perhaps a little earlier, the other thinker also tried to find answer to difficult questions. इसी समय जब बुद्ध उपदेश दे रहे थे उस दौरान या उससे कुछ समय पूर्व कई और ऐसे विचारक थे जो यह उत्तर प्राप्त करने का प्रयास कर रहे थे, जो तमाम सारे प्रश्न उस समय आकर के लोगों के सामने कठिन कठिन प्रश्न जो खड़े हुए थे उनका उत्तर प्रयास प्राप्त करने का प्रयास कर रहे थे। They wanted to know about life after death. ये मृत्यु के बाद क्या होता है इसका उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे जीवन का। Why sacrifices should be performed, ये बलि क्यों दी जाती है इसका उत्तर जानने का प्रयास कर रहे थे। Whether something is permanent even after death, क्या सब कुछ मृत्यु के बाद भी बचा रहता है या मृत्यु के बाद भी कुछ बचा रहता है। इन सब कठिन प्रश्नों का उत्तर जानने का प्रयास बुद्ध के समकालीन लोगों ने भी किया या जो उनसे पहले हुए उन लोगों ने भी किया। They described this was the Atma or the individual soul and the Brahman or the universal soul. ठीक, इन्होंने इसे आत्मा या किसी व्यक्ति की अपनी आत्मा के विषय में या ब्राह्मण या सार्वभौम आत्मा के रूप में अलग-अलग लोगों ने चिन्हित किया। किसी ने कहा ये आत्मा है, किसी ने कहा कि व्यक्ति की अपनी आत्मा, आत्मा का मतलब हो गया कि वह कई लोगों के समूह से मिलकर के बनी। जैसे बुद्ध के बारे में कहा जाता था कि तमाम सारे बोधिसत्वों का समूह थे, ठीक, जी हाँ बिल्कुल, क्षत्रिय थे, हिंदू थे, ठीक। तो इसको ध्यान में रखे रहिएगा, किसी भी महान व्यक्ति को आप लोग धर्म में बांधने का प्रयास नहीं करिएगा। कोई भी महान व्यक्ति, चाहे वो बुद्ध हो, चाहे वो ईसा हो, चाहे वो प्रभु श्री राम हो, चाहे वो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, कोई भी व्यक्ति, कोई भी महान व्यक्ति, चाहे वो जैन हो, वो किसी एक धर्म विशेष का नहीं होता है, वह सिर्फ मानवता का होता है, ह्यूमैनिटी का होता है। ये बात दिमाग में रखे रहिएगा कि कोई हिंदू, जितने भी महान लोग हैं वह हिंदू मुस्लिम ये सब नहीं होते हैं। तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा कि ये सारे जो है लोग, ये सिर्फ ह्यूमैनिटी के लोग हैं, ये हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई ये सब नहीं, नानक जी सबके हैं। ह्यूमैनिटी की बात करते, जो ह्यूमैनिटी की बात करता है वो सिर्फ ह्यूमन है। ये लोग जाति धर्म भाषा लिंग समुदाय सभी चीजों से परे हैं ये। तो आप किसी भी चीज को जो है एक पर्टिकुलर सांचे में मत देखा करिए कि हिंदू थे क्या थे, वैसे थे जन्मना क्षत्रिय, मैंने कहा जन्मना क्षत्रिय थे, बाद में क्या है वह मानवतावादी हैं और कुछ नहीं है। तो जन्मना क्या है उससे कतई मतलब नहीं होता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखे रहिएगा। और गरुड़ पुराण मैंने पढ़ रखी है, क्या दिया हुआ उसमें स्वर्ग नर्क की परिभाषाएं दी हुई हैं, कैसे आत्मा जाती है, क्या होता है, वो सारी चीजें दे रखी हैं, ठीक है। पुराणों में से 108 में से 54 पुराण पढ़ रखे हैं, आ जाइए इधर। 108 उपनिषदों में से 54 उपनिषद पढ़ रखे हैं और 18 पुराणों में से 11 पुराण पढ़ रखे हैं, तो 11 तो पुराण पढ़ रखे हैं हमने, 54 उपनिषद पढ़ रखे हैं। तो पुराण और उपनिषद की बातें न करिए, और चारों वेद पढ़ रखा हूं, समझ में आया, कुरान पढ़ रखा हूं, हदीस, बाइबल सब कुछ पढ़ रखा हूं, तो उनके टर्म पर मत आइए, समझ में आया। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। सारी चीजें पढ़ने के बाद मैं आपको बता रहा हूं, पढ़ाई बहुत किया है मैंने, और मेरा जो निक नेम था, मेरे दोस्त लोग मुझे अभी भी बुलाते हैं बुकवर्म, किताबी कीड़ा बोलते हैं अभी भी। तो ये ध्यान में रखे रहिएगा कि चीजें जो है वह पढ़ना शुरू करिए, समझ में आया। They believed that both the Atma and the Brahman were one. वो मानते थे कि ब्रह्म और आत्मा, यहां ब्राह्मण नहीं समझ लीजिएगा, ब्रह्म, ब्रह्म और आत्मा दोनों एक है। कौन लोग मानते थे? अदर दैन बुद्धा, जो थिंकर लोग थे वो क्या मानते थे कि बोथ आत्मा एंड ब्रह्म वेयर वन, आत्मा और ब्रह्म दोनों एक हैं। These ideas were recorded in the Upanishad. ये पॉइंट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन कई बार पूछा गया हुआ, ये दोनों लाइन को दिमाग में रखे रहिएगा कि ये पूछा हुआ था कि एक स्टेटमेंट दिया हुआ था अकॉर्डिंग टू उपनिषद आत्मा and Brahma were one. Second statement दिया हुआ था अकॉर्डिंग टू शंकराचार्य आत्मा and Brahma were one, therefore they told अहम ब्रह्मास्मि। क्योंकि शंकराचार्य ने अहम ब्रह्मास्मि कहा है तो ये बिल्कुल सही बात है कि शंकराचार्य भी मानते हैं कि आत्मा और ब्रह्म एक हैं, और यह बात हमारे कहां पर लिखी हुई है, उपनिषदों में भी लिखी हुई है कि आत्मा और ब्रह्म ये दोनों एक हैं। These were part of later Vedic text, ये सभी उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा हैं। ठीक है, अहम ब्रह्मास्मि डायलॉग नहीं था, अहम ब्रह्मास्मि उनकी फिलॉसफी का क्रक्स है। सिर्फ अहम ब्रह्मास्मि नहीं कहा है उन्होंने, बहुत सारी बातें कही हैं। ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, हाँ, जीवो ब्रह्म ना पर, यह वर्ड है, यानी सीधे सीधे ब्रह्म सत्य है, जगत मिथ्या है, और जीव और ब्रह्म में कोई अंतर नहीं है, ये वर्ड कहे हैं। तो इसको ध्यान में रखे रहिएगा कि उन्होंने कहा है ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, जीवो ब्रह्म ही ना पर, ये शंकराचार्य का कथन है। तो यहां पर आ जाइए, इसको ध्यान में रखिए। ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया हुआ है और सिक्स क्लास की एनसीईआरटी से उठाया हुआ है, UPSC ने पूछा हुआ है, इसको ध्यान में रखे रहिएगा, इसको UPSC ने पूछा हुआ है। Upanishad literally means approaching and sitting near. Upanishad का मतलब क्या है? मैंने आपको बताया, सुन करके समीप बैठ करके ज्ञान प्राप्त करना, यानी सुन करके और ठीक, तो समझ में आया कि नहीं है, इसको ध्यान में रखे रहिए। Text contain conversation between teachers and students. इसके जो लिखित चीजें हैं वह किस रूप में है? शिक्षक और छात्र के बीच में संवाद के रूप में। तो इसको ध्यान में रखे रहिएगा कि ये शिक्षक और छात्र के बीच में जो संवाद होता है उस रूप में उपनिषद लिखे गए हैं। समझ में आया? तो उपनिषदों के लिखने का स्टाइल किस तरीके से है? संवाद शैली में लिखे गए हैं, कन्वर्सेशन स्टाइल में लिखे गए हैं। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। क्लियर है?
समझ में आया कि नहीं आया? तो ये चीज दिमाग में रखे रहिएगा, बहुत ही आसान है। देखिए, मैं कोई भी चीज, सबसे अच्छा समय होता है याद करने का भोर का समय, और यही कारण है कि मैंने जो अपनी क्लासेस लगवाई थी 4 बजे से 8 बजे तक लगवाई थी। आपने अगर ध्यान दिया होगा, जो 48 आवर का महामैराथन था उसमें मेरी क्लास कितने बजे से कितने बजे तक थी? 4 बजे से 8 बजे तक थी। ये याद करने का सबसे अच्छा समय होता है भोर में 4 बजे से लेकर के 8 बजे तक। 4 घंटे ये आपके अपने होते हैं और उस समय शोर वगैरह कुछ नहीं होता है। समझ में आया? शोर वगैरह बिल्कुल नहीं होता है। 4 टू 8 का जो टाइम होता है, और 4 घंटे 4 टू 8 जो है आप अपना समय अगर दे दीजिए, रोज अगर कंटिन्यू देना शुरू कर दीजिए तो आपकी बायोलॉजिकल क्लॉक भी सुधर जाती है और जल्दी सो जाते हैं आप। तो बहुत सारी चीजें अच्छी हो जाती है। तो पढ़ने का समय जो सबसे अच्छा माना जाता है वो 4 से 8 का समय माना जाता है। वो टाइम जो है अपने दिमाग में रख लीजिए और बाकी उसी हिसाब से अर्ली टू बेड कर लीजिए। सुबह रात को जल्दी चले जाइए 9 से 10 तक। तो ये चीज़ ध्यान में रखे रहिए। जी हाँ, बिल्कुल बगैर मेडिटेशन के संभव नहीं है चीज़ों को बरकरार रख पाना। मोस्ट उपनिषदिक थिंकर्स वेयर मेन, अधिकांश उपनिषदों के रचयिता पुरुष थे। जो थिंकर थे उसमें जो तमाम सारे विचारवेत्ता थे वह सभी कौन थे? पुरुष थे, स्पेशली ब्राह्मण एंड राजस। इनमें भी मुख्य रूप से ब्राह्मण और राजस थे। ध्यान दीजिएगा, मुख्य रूप से हैं, ऐसा नहीं कि सभी, स्पेशली लिखा हुआ है यानी सिर्फ मुख्य रूप से। अगर आप लोगों ने रीजनिंग पढ़ा होगा तो इसका मतलब होता है कि there are some other caste too, ब्राह्मण और राजा के अलावा भी अन्य लोगों ने भी लिखे हैं, लेकिन स्पेशली मुख्यतया कौन लोग हैं तो ब्राह्मण हैं और राजा लोग हैं। ठीक, तो समझ में आया? क्लियर है? नहीं सोता हूं भाई, लेकिन रोज नहीं सोता हूं। आ जाइए इधर। इंसोमेनिया नाम सुना होगा अगर, तो इंसोमेनिया जानते होंगे, नहीं जानते हैं तो इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा। इंसोमेनिया अगर सुन रखा होगा तो आपको पता होगा बहुत सारी चीज। Gargi is mentioned as a women thinker. Gargi एक महिला विचारवेत्ता के रूप में वर्णित हैं। Who was famous for learning and participated in debate held in royal court. ध्यान दीजिएगा कि गार्गी एक ऐसी महिला विचारवेत्ता हैं जो शिक्षा के लिए प्रसिद्ध हैं और साथ ही राज्यसभा में लोगों से शास्त्रार्थ करने के लिए भी जानते हैं। ठीक, तो ये ध्यान में रखे रहिए। ठीक, तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा। इसमें क्या है कि ये जो है शास्त्रार्थ में पार्टिसिपेट करती हैं। कहां पर पार्टिसिपेट करती हैं? रॉयल कोर्ट में, राज्यसभा में। राजा जनक और गार्गी का जो है संवाद है यहां पर, सॉरी याज्ञवल्क्य का, जनक की सभा में रॉयल कोर्ट में याज्ञवल्क्य का और गार्गी का संवाद है। तो याज्ञवल्क्य नाम से जो ऋषि थे उनके साथ याज्ञवल्क्य इनको लिखा जाता है। इन्हीं ऋषि के साथ जो है इनका संवाद है जो कि राजा के दरबार में हुआ। तो ये चीज ध्यान में रखे रहिएगा। आते हैं around the time about 2500 year ago the last and 24th Tirthankara of the Jains Vardhaman Mahavir also spread his message. लगभग 2500 ईसा वर्ष, 2500 साल पहले आज से यानी 500 बीसी में अंतिम और 24वें जैन तीर्थंकर वर्धमान महावीर ने भी अपने शिक्षाओं का प्रसार किया। He was a Kshatriya prince of the Lichhavis, a group that was part of the Vajji Sangh. वह क्षत्रिय राजकुमार थे जो कि लिच्छवी ग्रुप से बिलोंग करते थे और यह वज्जी संघ का हिस्सा था। तो वज्जी संघ का हिस्सा था जो लिच्छवी गणराज्य, उसी के ये क्षत्रिय राजकुमार थे। एट द एज ऑफ 30, 30 वर्ष की आयु में he left home and went to live in a forest. 30 वर्ष की आयु में इन्होंने घर छोड़ दिया। ध्यान दीजिएगा कब छोड़ा है, एट द एज ऑफ 30, 30 वर्ष की आयु में, और जंगलों में रहने के लिए चले गए। For 12 year he led a hard and lonely life. 12 वर्षों तक इन्होंने कठिन और अकेला जीवन व्यतीत किया। At the end of which he attained enlightenment, और इसके पश्चात इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। अब बताइए इन्हें ज्ञान की प्राप्ति कितने वर्ष की अवस्था में हुई? फटाफट फटाफट कमेंट करिए, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए इन्हें ज्ञान की प्राप्ति कितने वर्ष की अवस्था में हुई। फटाफट फटाफट कमेंट करिए। 30 वर्ष की अवस्था में इन्होंने घर छोड़ा, 12 वर्ष तक ये घूमते रहे और फिर इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो फटाफट फटाफट कमेंट करें। बेहद इजी सवाल पूछा हुआ है मैंने, आसानी से आप कर सकते हैं। 30 ईयर प्लस 12 ईयर घूमे यानी At the age of 42, 42 वर्ष की अवस्था में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई। He taught simple doctrine in Prakrit, which was the language used by the people. इन्होंने अपने सिद्धांतों का प्रसार प्राकृत भाषा में किया, जो कि आम लोगों की भाषा थी। हिज थॉट्स आर, इनके विचार हैं, थॉट्स आर इनके विचार हैं। Men and women who wish to know the truth must leave their home. स्त्री और पुरुष जो सत्य को जानना चाहते हैं उन्हें अपना घर छोड़ना होगा। They must follow rule of ahimsa very strictly. इन्हें अहिंसा के नियम का अत्यंत कठोरता से पालन करना होगा। ध्यान दीजिएगा, यहां पर इन्होंने एक वर्ड कहा वेरी स्ट्रिक्टली, यानी ये बौद्ध भगवान बुद्ध की तरह मध्यम प्रतिपदा की, मिडिल पाथ की बात नहीं कर रहे हैं, किसी भी चीज को एक्सट्रीम लेवल पर फॉलो करने की बात कर रहे हैं। तो एक्सट्रीम लेवल पर नहीं, मध्यम प्रतिपदा की। तो रूल ऑफ अहिंसा इन्होंने फॉलो किया बहुत strictly, which means not hurting और किलिंग लिविंग बींग्स, जिसका अर्थ है कि किसी भी प्रकार के जीवित व्यक्ति को न तो नुकसान पहुंचाना और न ही उसे मारना। All beings long to live, ठीक, सभी को जो है जीवन अधिकता में जीने का अधिकार है। To all things life is dear, सभी के लिए जीवन अच्छा हो। Followers of Mahavir are known as Jain. भगवान महावीर के अनुयायियों को जैन कहा जाता है। तो ये ध्यान दीजिएगा कि अगर आपसे यह पूछा जाए कि क्या सभी जैन तीर्थंकरों के अनुयायियों को जैन कहा जाता है, नहीं, केवल जो महावीर की शिक्षाओं का पालन करते हैं उन्हें जैन कहा जाता है। वह बाकी तीर्थंकरों में विश्वास रखते हैं, लेकिन किसकी शिक्षाओं का पालन करते हैं, तो भगवान महावीर की शिक्षाओं का पालन करते हैं जैन लोग। Followers led very simple lives begging for food. जो अनुयायी हैं वह अत्यंत साधारण जीवन जीते हैं और भोजन मांग करके खाते हैं, भिक्षुक के रूप में खाते हैं। They had to be absolutely honest and never steal. ये पूर्णतया ईमानदार रहना होता है, इन्हें जो है पूर्णतया ईमानदार रहना होता है, एब्सोल्युटली ऑनेस्ट, पूर्णतया ईमानदार रहना होता है, एंड नेवर स्टील, और कभी चोरी नहीं करनी होती है।
They also observed celibacy and had to give up everything. इन्हें अपने से संबंधित हर एक वस्तु का परित्याग करना होता है, सब कुछ का परित्याग करना होता है, इंक्लूडिंग देयर क्लोथ्स, यहां तक कि अपने कपड़े भी, ठीक है, सब कुछ त्याग कर देना है। यानी ये कैसे है, भगवान महावीर के जो ओरिजिनल फॉलोअर्स है वो कैसे है, दिगंबर टाइप के हैं, यानी दिग अंबर, दिग का मतलब होता है दिशाएं, अंबर यानी जो आसमान, अंबर दिशाएं वस्त्र हैं, अंबर यानी वस्त्र, तो दिशाएं ही जिनका वस्त्र हैं, यानी नेकेड जो रहते हैं और अपने सभी इंद्रियों पर नियंत्रण प्राप्त किए हों, वो जो है दिगंबर फॉलोअर्स हैं। Male followers who left the home were called monks and women as nun. पुरुष अनुगामी जिन्होंने अपना घर छोड़ दिया उन्हें भिक्षु कहा जाता है, जबकि महिलाओं को भिक्षुणी कहा जाता है या जो है साध्वी कहा जाता है। तो ध्यान दीजिएगा, नन यानी साध्वी कहा जाता है। ठीक। Jainism spread to different part of North India and to Gujarat, Tamil Nadu and Karnataka. Jain धर्म उत्तर भारत के अधिकांश हिस्सों, साथ ही गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में फैलता चला गया। तो इसका प्रसार कहां कहां हुआ? उत्तर भारत के विभिन्न हिस्सों, गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में। तो स्पेशली कहां कहां हुआ है? गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में जैन धर्म के फॉलोअर ज्यादा हैं। आर्डर भी यही है, सबसे ज्यादा गुजरात में, तब तमिलनाडु में, तब कर्नाटका में। तो ये आर्डर दिमाग में रखे रहिएगा कि जैन धर्म के जो फॉलोअर हैं वह इसी आर्डर में हैं। आते हैं, the teaching of Mahavira was transmitted orally for several centuries. भगवान महावीर की शिक्षाएं मौखिक रूप से कई शताब्दियों तक चलती रही। Teaching were written down at place Vallabhi in Gujarat about 1500 year ago. इनकी शिक्षाओं को गुजरात के वल्लभी में 1500 साल पहले लिपिबद्ध किया गया। यानी अगर हम बात करें तो 500 सीई में, आज से 1500 साल पहले का मतलब क्या हो गया, अप्रोक्स 500 सीई यानी 512 एग्जैक्टली अगर हम बात करें तो कहाँ, वल्लभी गुजरात में। ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिए कि वल्लभी गुजरात में 1500 साल पहले इनकी शिक्षाओं को लिपिबद्ध किया गया। इसके पहले केवल ये मौखिक ओरल ट्रेडिशन पर चल रही थी कि गुरु से शिष्य, शिष्य से याद करके तमाम सारी चीजें चल रही थी।
समझ में आया कि नहीं आया? Both Mahavira and Buddha felt that only those who left their homes could gain true knowledge. दोनों भगवान महावीर और भगवान बुद्ध दोनों ये महसूस करते थे कि केवल और केवल वही जो घर का त्याग कर देंगे उन्हें ही वास्तविक ज्ञान की प्राप्ति होगी। They arranged for them to stay together in the Sangha. इन्होंने उनके साथ में रहने के लिए संघ का निर्माण किया। An association those who left their homes. यह ऐसे लोगों का संगठन था जिन्होंने अपने घर त्याग दिए थे। तो घर के त्याग देने वाले लोगों का संगठन यह जो है संघ कहलाया। और भगवान बुद्ध और महावीर दोनों ये मानते हैं कि घर को छोड़े बगैर वास्तविक ज्ञान संभव नहीं। समझ में आया? क्लियर? तो इसको जो है ध्यान में रखे रहिएगा, ठीक है। आते हैं both Jain and Buddhist monk went from place to place throughout the year for teaching the people. दोनों जैन और बौद्ध साधु लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक अपनी शिक्षाओं को लोगों तक प्रसारित करने के लिए पूरे वर्ष भर यात्रा करते रहते। ध्यान दीजिएगा कि जैन और बौद्ध दोनों प्रकार के साधु लोग went from place to place, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते रहते हैं पूरे वर्ष भर। क्यों? ताकि वो लोगों को शिक्षाएं दे सके। Only in the rainy season they stayed at one place. केवल और केवल वर्षा काल में उन्हें एक जगह पर रहने की अनुमति थी। Earlier his followers built temporary shelter for them. शुरुआती दौर में उनके अनुयायियों ने इनके लिए टेम्पोररी शेल्टर, अस्थायी निवास बनाए। Later permanent shelter were constructed. आगे चल करके स्थायी निवास भी बनाए गए, which were known as vihara, जिन्हें विहार कहा गया। दैट इज मॉनेस्ट्री और मॉनेस्ट्री कहा गया। These vihara were made up of wood and then of bricks. ये विहार पहले लकड़ी के बनाए गए और बाद के कालों में ईंटों के बनाए गए। यानी शुरुआती दौर के जो विहार बने वह किसके बने हुए थे? लकड़ी के बने हुए थे, और बाद में जो बने वो किसके बने हुए थे? ईंटों के बने हुए विहार थे। ये ध्यान में रखे रहिएगा, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है और इसको जो है पूछा गया हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। In western India caves were dug out. पश्चिमी भारत में गुफाएं उत्कीर्ण की गई। Very often vihar was built in the land donated by a rich merchant or land owner or the king. जबकि कुछ एक विहार ऐसी जमीन पर बने जिन्हें धनी व्यक्तियों, व्यापारियों, जमींदारों या राजाओं द्वारा दिया गया, यानी राजाओं, जमींदारों और धनी व्यापारियों द्वारा दी गई जमीन पर भी कुछ एक विहार बनाए गए। The local people came with gift of food, clothing and medicines for the monk and nuns. स्थानीय लोग इनके लिए उपहार स्वरूप भोजन, कपड़े और दवाइयां लेकर के आते थे, यानी भिक्षुओं और साधुओं और भिक्षुड़ियों के लिए स्थानीय लोग लेकर के आते थे दवाइयां। ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा क्योंकि इस कथन को जब भी पूछा है रिवर्स कर दिया है कि लोकल लोग जो है लेकर के आते थे, ये कहा गया है इसमें, स्टेटमेंट ये है और यही सही है। जबकि जब भी आपको देता है, लिखता है कि बौद्ध भिक्षु और भिक्षुणी लोग लोकल लोगों के लिए दवाइयां और कपड़े वितरित करते थे, जो कि बिल्कुल गलत है। दवाइयां जो है यहाँ पर बाकी सब तो लिख देता है कि लोकल लोग लेकर के आते हैं, बस इसी को लिख देता है कि ये लोग भिक्षु लोग देते थे। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि बौद्ध भिक्षु और जो भिक्षुणी हैं वह दवाइयां देते थे, लोकल लोग जो है इन तक मेडिसिन वगैरह भी पहुंचाते थे। ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिएगा। तो ये पॉइंट अक्सर जो है कंफ्यूज करता है क्योंकि इसको बाइफर्केट करके आपसे पूछ लेता है। ठीक, स्टेटमेंट देता है, पहला स्टेटमेंट देगा the local people came with gift of food, clothing for the monks and nuns. अगला लिखता है the monk and nuns came with medicine for the local peoples. तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है, पहला स्टेटमेंट सही। तो क्वेश्चन जो है इस तरीके से स्टेटमेंट बेस पूछा हुआ है, इसलिए इसको ध्यान में रखे रहिएगा। ये लाइन किस तरीके से क्वेश्चन में आई हुई है ये ज्यादा जरूरी है जानना पढ़ने के दौरान। तो आज का ये पूरा का पूरा लेक्चर समझ में आया कि नहीं, ये चैप्टर पूरी तरीके से क्लियर हुआ कि नहीं गाइस? आप लोगों को ये पूरा को पूरा चैप्टर समझ में आया या नहीं आया? फटाफट फटाफट कमेंट करें। तो चैप्टर के पढ़ने का तरीका यही है, पहले आप उनमें से जो टर्म है, जैसे मैंने आप लोगों को बता रखा था जब पहला क्लास में करा रहा था तो मैंने कहा था कि पी क्यू आर एस टी के फॉर्म में आप लोग पढ़ेंगे हर एक चीज, और बाकी लेक्चर, जी हाँ बिल्कुल पूछिए गौरव रंजन जी, जी बिल्कुल पूछिए गौरव रंजन जी, जो भी पूछना है आप पूछ सकते हैं। तो आप जो है इस तरीके से पूरा का पूरा पढ़ेंगे तो आपको हर एक चीज क्लियर रहेगा होपफुली। और इनमें से मैं ये भी करता चल रहा हूं कि कौन से एरिया से, कौन से लाइन से किस कमीशन में कैसे प्रश्न बने हुए हैं, तो प्रश्नों के पूछने के तरीके को भी मैं बताता चल रहा हूं। बाकी नोट्स होपफुली आप लोग बना रहे होंगे, एक दो बार, एक बार सुन लीजिए इसको, दूसरी बार उसको नोट्स बना लीजिए, तो तमाम सारी चीजें जो है आपकी क्लियर होती रहेंगी। और कुछ पूछना है? और कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं, आपको और भी कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। नोट्स एनसीईआरटी वाइटनर से, देखिए वाइटनर से मना तो किया जाता है, जिस क्वेश्चन को आपने वाइटनर लगाया होगा वो क्वेश्चन आपका काउंट नहीं होगा, लेकिन अगर उस पर आपने ब्लेड लगा दिया होगा तो वह पूरी की पूरी आंसर सीट को भी डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, आपको रिजल्ट बाधित कर सकते हैं। लेकिन वाइटनर पर अभी तक यह नहीं देखा गया है कि वाइटनर से पूरा का पूरा पेपर रिजेक्ट कर दे, तो वाइटनर से अभी तक रिजेक्ट होने के पेपर के कोई भी केस नहीं आए हैं। हालांकि जिस क्वेश्चन पर वाइटनर लगा होता है वो क्वेश्चन आपका काउंट नहीं किया जाता है, संभवतः ये चीज होती है क्योंकि वाइटनर से चेंज किए गए प्रश्नों के उत्तर पर नंबर नहीं मिले हुए हैं लोगों को पिछली बार। तो ये चीज दिमाग से निकाल दीजिए कि आप लोगों का वाइटनर से कुछ होगा, लेकिन इस तरीके की चीजों से अवॉइड किया कीजिए, क्योंकि वाइटनर आप लगा देंगे तब भी जो है आपका प्रश्न काउंट नहीं होगा, ठीक है। तो प्रश्न जब काउंट नहीं हो तो अनफेयर मींस करने का कोई मतलब नहीं है, क्लियर है। हालांकि अभी तक तो ऐसा नहीं है कि वाइटनर लगाने पर कभी किसी का कुछ रुका हो, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो वाइटनर लगा करके आए थे, पिछली बार भी आया हुआ है, इस बार भी अभी तक ऐसा कुछ मेंशन नहीं है कि वाइटनर लगाने पर काउंट नहीं होगा, तो ये ध्यान में रखे रहिएगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, तो इस बार रिजल्ट तो पक्का आएगा और कोई दिक्कत नहीं होगी वाइटनर से। हाँ, ये हो सकता है कि जिस प्रश्न पर आपने वाइटनर लगाया वो प्रश्न को आपको जीरो कर दे, ये कर सकता है, या उसको नेगेटिव मार्किंग में ले ले, इतना कर सकता है, बाकी कुछ नहीं करेगा। तो ये पॉइंट दिमाग में रखे रहिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है? तो और कोई दिक्कत, और कुछ पूछना है आप लोगों को? तो आज के लिए इतना ही गाइज। online benchers पर लगातार बने रहिए, तमाम सारे कोर्सेज आप लोगों के लिए है, उन कोर्सेज को ज्वाइन करिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अगर अभी तक आपने online benchers का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप डाउनलोड कर लीजिए, और तमाम सारी चीजें जो है वह आपको करते रहेंगे हम लोग, ठीक है। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद गाइस।